चले बुल्टिन को शुरुवात इस वक्त की बड़ी खबर से करते हैं सुक्मा हमले में शहीद हुए जवानों को श्रद्धांजरी देने के लिए राइपुर पहुँचे राजनाथ सिंग ने थोड़ी देर पहली एक प्रेस कॉन्फरिंस भी की राजनाथ सिंग ने कहा कि नकसली हमला काईराना हमला है सुक्मा हमला सोची समझी साजिश है जवानों का वरिदान बेकार नहीं जाएगा CRPF की लीडर्शिप पर कोई सवाल नहीं है आठ माई को सभी नकसल प्रभावित राजियों के DGP की बैठक भी बुलाई गई है कल सुक्मा में वामपंथी गुरवादियों के द्वारा जो हमला किया गया है उसे मैं बेहत कायरता पूर्ण मानता हूँ और इसे दुरभाद्य पूर्ण भी मानता हूँ और मैं हमानता हूँ कि वामपंथी पूगरवादियों के द्वारा किया गया यह कोल्ड ब्लडेड मर्डर है और आदिवास्टियों को अपनी ढाल बना कर विकास के खिलाफ अभियान छेड़ने की यह उनके द्वारा कोशिश की जा रही है लेकिन मैं यह भी द्रणता के साथ कहना चाहूंगा किसमें वो किसी भी सूरत में काम्याब नहीं होंगे के अंदर सरकार और राज्य सरकार साथ मिलकर हम कारवाई करेंगे और अब तक जो कारवाई की जा रही है उसके कारण जो बौखलाहट है उनके अंदर उसी का यह परिणाम है और उनके द्वारा डेस्परेशन में की गई यह कारवाई है इतना ही मैं कहना चाहूंगा कि हमारे स्यार्पियप के बहादुर जवानों का या बलजान किसी भी स्तूरत में हम लोग ब्यर्थ नहीं जाने देंगे हमने इसे चुनवती के रूप में स्वीकार किया है इसलिए यह भी फैसला किया है कि हमारी जो यल डवलू ई की स्ट्रेटिजी है उसको हम कुना रिवीउ करने जा रहे हैं जरूरत होगी था हम उसे रिवाइज भी करेंगे और आठ मई को दिल्ली में वह बैठक मैंने बुलाई है और कई राज्यों के अलिकारी उस बैठक में मौजूद रहेंगे बराबर बामपंथी उग्रवाजियों के द्वारा विकास कारे को रोके जाने की कोशिश की जा रही है सच्चाई है कि वो कभी नहीं चाहते कि जो हमारे आदिवाशी शेत्र है अत्वा गरीबों के शेत्र है उनका विकास हो यहां आदिवाशियों के और गरीबों के सबसे बड़े बड़े दुस्मन के लिए इस देश में लिए कोई है तो यह हमारे वामपंथी उग्रवादी है हमारे पच्चिस जवानों की जाने गई हैं साथ गायल हुए है जिन हमारे बहादर जवानों ने अपना बलगान दिया है उनके प्रती मैं तरदांजली अर्पित करता हूँ और उनके परिवार के सदस्चियों के प्रती अपनी संबेदना और सानगूत भी व्यक्त करता हूँ और पुनह मैं यह कहना चाँँँगा कि हमारे बहादुर जवानों का ये वलिदान हम किसी भी जुरत में विर्थ नहीं जाने देंगे कि बार बार हम रड़िक्टी बनाने की बार ते हैं लेकिन हर बार हमारा कुफ़े अपने भी रूपर बोलाता है इस बार में पूचलोटी दीगे आपने बिचल कहा है चुनाउती का जवाद किस तरह से दिया जागा कब दिया जाएं यह कभी स्टेटी कभी डिस्क्लोज दें की जाकिए यह बाद तो मैं समाता हूं कि आप लोग भी समझते हूंगे अभी भी बैट कर पूरी बादशिट की है और पूरी रांकारी मुझे प्राप्त हो गई है और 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 इसलिए हम लोगों ने तय किया है कि आठ भई को ही बैट कर हम अपनी स्टेट्टी को रिवाइज करेंगे रिलू करेंगे यह फैसला किया है मैंने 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 कहा कि अपसल बाद के खिलाफ जो यहां की राज्य सरकारों के अंदर सरकार में मिलकर अभ्यान चलाया था उसके परड़ाम सुरूर एक डिस्परेशन उनके अंदर पैदा हुआ है और जिसके और यह हम लोग बान कर चल लेते हैं कि इस संभावना को नकारा नहीं आ सकता कभी भी कुछ उनके द्वारा कोशिस हो सकती थी भोविश्य में कोई बड़ी वारदात करें लेकिन अब यह लटना हो गई मैं सबचता हूँ कि ऐसी घड़ी में किसी पर दोसा रोपन करने का कोई यह उचित नहीं है और यह करना नहीं चाहिए आप सबका भी सहयोग चाहिए और आज हम लोगों की बाचीत हुई है सारे अधिकारियों के साथ हमारे सब्सक्राइब कोई कमी नहीं है और मैं सबता हूँ कि हमारे CRPF हो तो अभी सब्सक्राइब की इसी की लीडर्सिप की एफेशेंसी के उपर उपर की कफेविल्टी के उपर जो है साइन आफ इंटुगेशन नहीं लगाया जाए जाए लेडर्सिप की उपर और यहां पर और यदि सीडियर आफसर्स की पोस्टिंग कर दी होगी तो अभी हम करेंगे यह भी हमने तैग करेंगे नहीं नहीं हम यह आपको बतला के नहीं करेंगे मैंने जो कुछ भी है इस्टड़ी आप लोगों को पहले भी मैंने बतला है कि कभी भी स्टड़ी डिस्क्लोज नहीं की जाती है क्या कर रहे हैं कैसे कर रहे हैं क्यों है उस प्रेंट पर सरकार क्या सब्सक्राइब मैं इन सब सारी चीओं पर कोई कमेंट नहीं करना चाहता हूं तो क्या बिना डर के वो बहतर थे